नमस्कार दोस्तों, मैं संजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं इस वीडियो के माध्यम से बात करना चाहूंगा निफ्टी ऑप्शंस की आज की परफॉर्मेंस के Regarding. तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, मैं आपको पहले निफ्टी का फ्यूचर का चार्ट ओपन कर देता हूँ और निफ्टी के फ्यूचर चार्ट में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आज हम किस स्ट्राइक प्राइस के अंदर काम करेंगे, वो आपको निफ्टी का फ्यूचर चार्ट देखकर पता करना है। तो देखिएगा निफ्टी के फ्यूचर चार्ट में आपको सिंपल सा इस तरह से आना है और जो भी अपनी ओपनिंग कैंडल होगी उसमें इस तरह का आपको एक ओपनिंग कैंडल पे यहाँ पर देखिएगा लाइन ड्रॉ होके आ जाएगा, जो कि ऑटोमेटिक आता है।
New period.
तो आपको सिंपल सा देखिए ओपनिंग कैंडल हमने क्लिक कर दिया। जैसे यहाँ पर क्लिक किया तो ओपनिंग कैंडल पे आप चेक कर सकते हैं, आपको इसका प्राइस चेक करना है कि मार्केट कितने से ओपन हुआ है। ओपनिंग प्राइस से डिसाइड होता है कि हम यहाँ पर किस पे काम करेंगे, किस स्ट्राइक प्राइस के अंदर अच्छा मूवमेंट आएगा, वो आप यहाँ से पता कर सकते हैं। तो आज का स्ट्राइक प्राइस कितना रहेगा, 19,300, यानी कि 19,330 का आपका ओपनिंग प्राइस है। तो नियरेस्ट आपको 19,300 का स्ट्राइक प्राइस के अंदर काम कर लेना है। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, मैं यहाँ पर देखिएगा पुट ऑप्शन ये निकाल लेता हूँ 19,300 वाला, और इसके मैं आपको बताना चाहूँगा मॉर्निंग से लेकर अभी तक इसके अंदर क्या हुआ, वो सारी बातें मैं आपको बार रिप्ले के थ्रू बताना चाहूँगा। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर देखिए बार रिप्ले ओपन कर देता हूँ, इसको देखिए स्टार्ट कर देता हूँ ताकि आपको सभी चीज़ें अच्छे से समझ में आए कि मार्केट के अंदर आज क्या हुआ था। तो दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपका 24 तारीख का डेट दिखाई दे रहा है, इसके बाद देखिएगा 25 तारीख का डेट आपका हो गया, यानी कि आज का डेट। और आप चेक कर सकते हैं जैसे मार्केट ओपन हुआ, ओपन होने के साथ साथ आपको कोई भी यहाँ पर री एंट्री करने का सिग्नल नहीं मिला, इसलिए हमने इसको अवॉइड कर दिया।
Buy trim. Hello smart trader, buy some lots.
इसके बाद हम वेट करेंगे एक fresh signal Generate होने का। यहाँ पर चेक कर सकते हैं Market कुछ इस तरह से चल रहा था और मार्केट के अंदर मूवमेंट कुछ इस तरह से मिला।
Buy trim. Hello smart trader, buy some lots.
अब अगर यहाँ पर आप चेक कीजिएगा तो आपका मार्केट का जो मूवमेंट है उसके अंदर आप प्राइसिंग अगर चेक करेंगे तो प्राइसिंग आपकी 100 रुपीज़ से कम आपकी यहाँ पर प्राइसिंग आ चुकी है। और जैसा कि मैं हमेशा मेरे वीडियो में आपको बताता हूं कि आपको उसी स्ट्राइक प्राइस के अंदर काम करना है जिसके अंदर लगभग प्रीमियम वैल्यू 100 रुपीज़ के ऊपर चल रही हो। तो यहाँ पर अगर आपको प्रीमियम वैल्यू 100 रुपीज़ की आपको नहीं मिल रही है तो आपको सिंपल सा वो इन the money आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो 19,300 का इन the money अगर सिलेक्ट करने जाते हैं हम पुट ऑप्शन का, तो ये होगा 19,400, ठीक है। 19,400 यहाँ पर ये लगाना पड़ेगा हमें, तो लगा लेते हैं। 19,400 का मैं पुट ऑप्शन लगा देता हूँ। देखिएगा आपका जो प्राइस है उसके अंदर देखिएगा आपको प्राइस जो है वो 100 रुपीज़ के ऊपर आपको मिल चुकी है। अब इसको हम चेक कर लेते हैं कि हमें कब एंट्री करना था, कब एग्जिट करना था। तो उसको मैंने प्ले कर दिया, देख सकते हैं इस तरह से मार्केट चला और मार्केट चलने के बाद देख सकते हैं मार्केट अभी लगातार साइडवेज चल रहा है, अभी कोई भी यहाँ पर एंट्री नहीं हो पाई है। हम सिंपल सा वेट करेंगे एंट्री होने का। जैसे यहाँ पर एंट्री सिग्नल जनरेट होगा हम डेफिनेटली उसको एंट्री करेंगे।
Buy trim.
तो यहाँ पर आप check कर सकते हैं आपका बाय सिग्नल यहाँ पे जनरेट हुआ था, जिसमें आप चेक कर सकते हैं बाइंग कैंडल, ये वाली कैंडल जिस पे आपका सिग्नल जनरेट होता है उसको बाइंग कैंडल बोलते हैं।
Hello smart trader, buy some lots.
और नेक्स्ट कैंडल जो होती है वो एंट्री कैंडल कहलाती है। एंट्री कैंडल पर आपको चेक करना है कि आपका वॉल्यूम ग्रीन होना चाहिए, साथ साथ मार्केट का स्ट्रेंथ लगभग 40% से ऊपर ग्रीन कलर के अंदर होना चाहिए। तो यहाँ पर लगभग 71% आपका मार्केट का स्ट्रेंथ ग्रीन था, तो डेफिनेटली हम यहाँ पर एंट्री करेंगे। तो आपकी एंट्री प्राइस कितनी थी, 175 रुपये के आसपास। और नेक्स्ट कैंडल का अगर लोअर प्राइस अगर मैं दिखाऊं आपको 167 रुपये के आसपास, यानी कि इजीली आप 175, 70, 72 के आसपास इजीली एंट्री कर जाते। और इसके बाद चेक कर सकते हैं क्या हुआ। इसके बाद देखिए मार्केट ने आपका फर्स्ट टारगेट अचीव किया। फर्स्ट टारगेट अचीव करने के बाद देख सकते हैं आपको यहाँ पर मार्केट ने Exit करा दिया है इस कैंडल पे।
New period.
इस कैंडल पे आपको एक रेड कलर का एक सिंबल मिला, वो होता है एग्जिट पॉइंट। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं एग्जिट पॉइंट पे आप यहाँ पर एग्जिट कर जाते हैं। और एग्जिट पॉइंट तक अगर मैं बात करता हूँ एग्जिट पॉइंट तक, तो आपका एग्जिट कितने पे हुआ, लगभग ये 200 प्राइस लगभग चल रही है इस टाइम पे। इस कैंडल की आपका क्लोजिंग है 200 रुपये का, यानी कि 200 रुपये 95 पैसा, यानी कि 201 का आपका लगभग यहाँ पर एग्जिट पॉइंट है। ठीक है, तो एग्जिट कैंडल का हम वैल्यू नोट कर लेता हूँ। कहाँ से आपने बाय किया था, 175 के आसपास आपने बाय किया था, यानी टोटल आपको कितने पॉइंट मिले, 26 पॉइंट आपको यहाँ मिले, 26 पॉइंट आपको मिले हैं। सिंगल लोड से यहाँ पर अगर काम होता तकरीबन आपका 1300 रुपये का मुनाफा होता। और अगर यही काम अगर आप 10 लोट में करते आपका जो मुनाफा रहता लगभग 13,000 का आपका मुनाफा यहाँ पर रहता। ठीक है, तो हमने यहाँ पर एग्जिट कर दिया इसको। अभी बहुत से लोग बोलेंगे कि यार व्हाइट कैंडल का वेट क्यों नहीं किया। तो बताना चाहूंगा दोस्तों, अगर आप जब एंट्री कर रहे हो, एंट्री करने के बाद आपका फर्स्ट टारगेट, कोई भी आपका टारगेट अचीव हो जाए, फर्स्ट सेकंड थर्ड कोई सा भी टारगेट आपका अचीव हो जाता है, इसके बाद अगर एग्जिट पॉइंट अगर आता है तो आपको एग्जिट कर जाना है। एग्जिट पॉइंट नहीं आता है तो आपको व्हाइट कलर एक कैंडल का जनरेट हो जाती है टारगेट अचीव होने के बाद, तो एग्जिट आपको कर जाना है। तो लेकिन हमें यहाँ पर एग्जिट पॉइंट पहले मिल गया था, इसलिए हमने यहाँ पर इसको एग्जिट कर लिया। ठीक है, इसके बाद देखते हैं मार्केट के अंदर क्या हुआ। इसको मैं प्ले कर देता हूं और आप चेक कर सकते हैं मार्केट के अंदर जो माहौल है आप यहां पर वो चेक कर सकते हैं। लगातार माहौल आपका साइडवेज नजर आ रहा है। और देख सकते हैं यहाँ पर देखिए मार्केट का बाइंग जो अपना सिग्नल जनरेट हुआ था वो यहाँ पर टोटली खत्म हो चुका है। ठीक है, इसके सिग्नल की पावर यहाँ पर खत्म होगी।
Buy trade. Hello smart trader, buy some lots.
देखिए पूरा मार्केट नीचे आ गया और देख सकते हैं आपका मार्केट अभी टोटल डाउन ट्रेंड के अंदर चल रहा है। और आप ऊपर चेक कर सकते हैं आपका टाइमिंग भी आपको यहाँ शो कर रहा है, जिस टाइम पे मार्केट क्या चल रहा था वो टाइमिंग आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। और बाहर रिप्ले के थ्रू आप पूरा चेक कर सकते हो कि यार मार्केट के अंदर Live क्या हो रहा है, क्या चल रहा है।
Buy trade. Hello smart trader, buy some lots.
अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं आपको बाय सिग्नल यहाँ पर एक मिला है, तो इसको मैं थोड़ा पीछे कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे समझ में आए। तो यहाँ देखिएगा बाय सिग्नल आपका जनरेट हुआ ये वाला, और यहाँ पर इस कैंडल के अंदर एक आपको बाय सिग्नल मिला और नेक्स्ट कैंडल से आपको एंट्री करना था। तो नीचे चेक कीजिए आपका वॉल्यूम रेड है। ठीक है, तो इसको हम एंट्री नहीं कर सकते क्योंकि हमें वॉल्यूम ग्रीन चाहिए और मार्केट की जो स्ट्रेंथ लगभग 40% यहाँ पर ग्रीन में चाहिए। तो यहाँ पर ऐसा नहीं था, इसलिए हम इसको अवॉइड कर देंगे।
अवॉइड करने के बाद देख सकते हैं इसके अंदर कोई भी हमारा री एंट्री नहीं हुआ। इसके बाद चेक कर सकते हैं मार्केट आपका साइडवेज चला और देखिएगा कोई भी आपको टारगेट भी नहीं मिला। फेक सिग्नल जो होते हैं उसके अंदर टारगेट नहीं मिल पाते और सॉफ्टवेयर क्या करता है, फेक सिग्नल को आपको अवॉइड करा देता है, जिससे आप फेक सिग्नल पर ट्रेड नहीं करते हो और अच्छे से आप सही सिग्नल पर ट्रेड करके अर्निंग कर पाते हो। तो आप चेक कर सकते हैं मार्केट में कुछ इस तरह से माहौल रहा आज निफ्टी के पुट ऑप्शन के अंदर। ये देख सकते हैं पूरा आपका लाइव प्राइस करंट में भी आ चुका है, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं पूरा लाइव प्राइस आपका चल रहा है। ठीक है, तो ये तो था अपना निफ्टी का पुट ऑप्शन का आज का परफॉर्मेंस। अब मैं बताना चाहूंगा निफ्टी के कॉल ऑप्शन का परफॉर्मेंस। तो चलिए दोस्तों चेक कर लेते हैं आज का अपना स्ट्राइक प्राइस कितना था, 19,300। मैं 19,300 का कॉल Option निकाल लेता हूं और बार रिप्ले ऑन कर देता हूं।
New period.
मॉर्निंग से दिखाने की कोशिश करता हूं आज क्या हुआ था। ठीक है, तो देखिए मैंने बार रिप्ले ओपन कर दिया, आप चेक कर सकते हैं। बार रिप्ले ओपन करने के साथ साथ आप देखिएगा आपकी डेट जो है यहाँ पर चेंज होगी और आज का मार्केट स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिएगा जैसे मार्केट हमारा स्टार्ट हुआ, देख सकते हैं आपको जो प्राइसिंग शो कर रही है वो लगभग 100 रुपीज़ के पास है।
Buy trade. Hello smart trader.
अब यहाँ पर देख सकते हैं 100 Rupees के ज़्यादा अगर नीचे उसको हम चेंज कर लेंगे, लेकिन 100 रुपीज़ के आसपास लगभग प्राइस आपकी चल रही है, इसलिए हम चेंज नहीं करेंगे।
Buy some lots.
लेकिन देख सकते हैं आपकी प्राइसिंग लगभग 100 रुपीज़ के आसपास बार बार घूम रही है। ठीक है, यानी कि पूरा मार्केट आपका साइडवेज चल रहा है। ठीक है, लेकिन अगर आपकी प्राइसिंग जो है लगभग 80 रुपये के नीचे जैसे चली गई, जैसे यहाँ देखिए, ये देखिएगा 80 रुपये के नीचे चली गई, मतलब हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें प्रीमियम की स्ट्राइक चेंज करना है, क्योंकि प्रीमियम वैल्यू लगभग 100 रुपीज़ के आसपास होनी चाहिए। तो हम यहाँ पर स्ट्राइक प्राइस चेंज कर लेते हैं। देखिएगा मैं इन the money select कर लेता हूँ, तो in the money call option का कौन सा होगा, 19,200। मैंने 19,200 लगा लिया। यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो प्रीमियम वैल्यू है वो 100 रुपये के ऊपर आपका शो कर रहा है। तो ठीक है, हम लोग वेट करते हैं, देखते हैं कोई नया सिग्नल जनरेट हो यहाँ पर जो कि अपनी कंडीशन फुलफिल करे, उसको डेफिनेटली हम यहाँ पर काम करेंगे, अदरवाइज काम नहीं करेंगे। अब आप चेक कर सकते हैं मार्केट कुछ इस तरह से चला, यहाँ पर कोई भी अभी तक सिग्नल जनरेट नहीं हुआ। आप ऊपर डेट भी चेक कर सकते हैं, टाइमिंग भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, सारी चीज़ें बिल्कुल देख सकते हैं। तो देखिएगा लगातार मार्केट को साइडवेज चल रहा है, यहाँ पर कोई भी अभी ट्रेंडिंग में मार्केट नहीं आया।
Buy trade.
और यहाँ पर देखिएगा फिर से आपको एक बाय सिग्नल यहाँ पर मिला, लेकिन नीचे आप चेक कर सकते हैं आपको यहाँ पर रेड कलर का वॉल्यूम था, तो ये अवॉइडेबल सिग्नल था, इसमें आप ट्रेड नहीं कर सकते।
Hello smart trader. Buy some lots.
और देख सकते हैं कैसा मार्केट चला, आप यहाँ पर पूरा वो चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिएगा बार रिप्ले की मदद से मैं सब चीज़ें आपको बता रहा हूँ, इसके अंदर आपको सारी चीज़ें बिल्कुल लाइव फीलिंग वाली आपको मैं शेयर कर रहा हूँ। बार रिप्ले के थ्रू इंडिया के अंदर कोई भी आपको नहीं बताएगा, लेकिन हमारी कंपनी ऐसी है जो कि आपको बार रिप्ले के थ्रू सारी चीज़ें बताती हैं, क्या हुआ मार्केट में सारी चीज़ें हम बार रिप्ले के माध्यम से आपको बताते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर कैसा परफॉर्मेंस रहा निफ्टी के कॉल ऑप्शन का, तो आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो निफ्टी के कॉल ऑप्शन के अंदर अभी तक हमने कोई भी काम नहीं किया, इसके अंदर कोई भी हमारी एंट्री नहीं बनी है। एक एंट्री आई थी लेकिन वो साइडेबल मतलब कि रॉन्ग सिग्नल था, फेक सिग्नल था, इसलिए उसके अंदर हमने काम नहीं किया। हम वही सिग्नल काम करते हैं जो कि हमारी सारी कंडीशन मैच करके देता है, उसी के अंदर हम लोग काम करते हैं।
Buy 3. Hello Smart Trader, buy some lots.
अब देखिए फिर से आपका बाय signal generate हुआ और नेक्स्ट कैंडल से आपको एंट्री करना था, लेकिन यहाँ पर वॉल्यूम अब तो ग्रीन था, लेकिन मार्केट का जो स्ट्रेंथ है वो नेगेटिव था। मार्केट का जो स्ट्रेंथ है वो ग्रीन कलर के अंदर होना चाहिए, लगभग 40% आपका ग्रीन होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर रेड कलर के अंदर था, इसलिए इसको हम अवॉइड करेंगे, इसमें हम काम नहीं कर सकते। और आप चेक कर सकते हैं मार्केट के अंदर देखिएगा आपका अभी करंट में यहाँ पर लाइव प्राइस आपको शो कर रहा है, यानी कि अभी हमने इसके अंदर कुछ भी काम नहीं किया निफ्टी के कॉल ऑप्शन के अंदर। तो इस तरह आज हमारा सिर्फ और सिर्फ जो काम हुआ है निफ्टी के पुट ऑप्शन के अंदर एक सिग्नल हमारा काम मिला था काम का, जिसके अंदर सारी कंडीशन मैच हुई थी। इसके अलावा निफ्टी के कॉल ऑप्शन के अंदर कोई भी सिग्नल ऐसा नहीं मिला जिसमें हम काम कर लेते।
New period.
तो दोस्तों ये था निफ्टी के कॉल पुट का आज का परफॉर्मेंस, जिसके अंदर मैंने सारी बातें आपको बिल्कुल बार रिप्ले के माध्यम से बताई है। आशा करता हूँ आपको सारी जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो जरूर लाइक कीजिएगा। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों देखिए मार्केट के अंदर पैसा अगर बनाना है तो software का आप यूज करके देख सकते हैं, डेफिनेटली आप पैसा बना सकते हो। दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड thank you.